तो दोस्तों आप इसको बैक्टरियल इंफेक्शन में भी आप इसको ले सकते हो या फिर यूटिया इंफेक्शन हो गया है उसमें भी आपको डॉक्टर इसको लेने की सलह दे सकता है या क्लेम आइडिया हो गया है उसमें भी आप इसको लेने की सलह दे सकता है या फिर वैगिनल डाइसिस होना उसमें भी आप इसको ले सकते हो डॉक्टर इसकी सलह दे सकता है या गोना हो इना इसमें भी आप इसको ले सकते हो या पी आईडी होना इसमें भी डॉक्टर आपक दोस्तो डोक्टर इसको यूरीन इंफेक्शन में भी दे सकता है और इसी के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-स इसी के साथ साथ दोस्तों सर्विटाइटिस लंग्स यानि की सूजन आ जाना फेवडो पर सूजन आ जाना पानी आ जाना पस भर जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या पिनीमोनिया हो जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या बु दोक्टर इसको देनी की सलाह दे सकता है ताइफएड जादे हो जाना इसमें भी डोक्टर इसको देनी की सलाह दे सकता है और इसी के साथ चाती में पेन हो जाना यानि की चाती में खांसते वक्त पेन होना उसमें भी डोक्टर इसको देनी की सलाह दे सकता है या बुखार के का पर अंच्छाती में दरद हो जाना उसमें भी डोक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है या फिर बोरोनकाइटिस जानी की सांस की नली में सूजन और एंठन सा पन हो जाना इसमें भी डोक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है या फिर टाइफाइड फीवर हो जाना टाइफएट फिवर में होता क्या है मास पेशियों में दर्द होने लगता है हाथ पेवों में जलन सी मैसूस होने लगती है इसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है ये भी वहाँ पर काफी अच्छा फाइदमन देखा गया है या दोस्तों फिर दोस्तों E&T बनना हो उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है या शोफ्त इंफेक्शन हो गया हो उसमें भी डॉक्टर आपको इसको देने की सलहा दे सकता है या टॉंसिल हो गया हो आपने के बार देखा होगा जादे नजला होने के कारण या गले में एक खरास होने के देमन सामने देखने को मिला है और इसी के साथ आई इंफ्रेक्शन हो जाना या फिर आई फलूग जो अभी पीछे चला था वह हो जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है या चोट लग जाना इंजिरी हो जाना इंजिरी यानि की चोट लग गई हो कहीं से जखम हो गया और टांके नहीं सोक रहे हो उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है मेरे प्यारे भेनों भाईयों आपको दो बात विसेस रूप से ध्यान रखनी है नमबर वन अगर आप इस प्रोडेक्ट का यूज कर चुके हैं और आपको कोई भी परिशानिय किसी भी तरह के का अन्य शाय डिफेक्ट दिखा है तो घबराएं नहीं तुरंट इस प्रोडेक्ट को लेना बंद कर दे और अपने डोक्टर से संपर्क करें नमबर तू किसी भी परकार की अन्य मेडिशीन या किसी भी अन्य परकार का कोई भी परिफेक्ट अपने डोक्टर के सलहा के नहीं लानी चाहिए क्योंकि मरीज की पैशेंट की उमर अकोडिंग अंदर बोडी में क्या चला है क्योंकि दोस्तों हर आदमी के अंदर अलग अलग हार्मोन्स होते हैं उनके हार्मोन्स के उपर, उनकी उमर के उपर, उनके वजन के उपर उनकी जाच करवाने के बाद डोक्टर दवाया देता है इसलिए दोस्तो पहले अपने डोक्टर से प्रामर्स यानी की संपर्प करें क्योंकि दोस्तो जान है तो जान है वरना सब मिटी समान है उम्मीद करता हूँ दोस्तो अब आप समझ गए होगे तो दोस्तो अधी कैड़ी थ्रूर 150MG टैबलेट की इफ इफ इन्फोमेशन फिल गान काई दोस्तो अगरा आप माशल पर ने ने तो शनल को सब्सकाइब करें रिसोट को जादे शादे शेर कर थैंक्यू धन्यू